नमस्कार, मैं हूं जूली, आप इस वक्त देख रहे हैं The India Top. Uttarakhand में कॉमन सिविल कोड लागू करने के बाद अब उत्तर प्रदेश में भी भाजपा की सरकार कॉमन सिविल कोड लागू करने की तैयारी कर रही है। इसके साथ साथ जितने भी भाजपा शासित प्रदेश है वहां पर भी इसकी मांग को तेज किया जा रहा है। आपको बता दें कि Bihar में भी nda की सरकार है जिसमें भाजपा भी एक बड़ी पार्टी है। इसकी वजह से Bihar में भी अब कॉमन सिविल कोड को लेकर के मांग तेज होने लगी है। जब अमित शाह आए थे Bihar में, बाबू वीर कुंवर सिंह की जयंती में वो शामिल होने के लिए आए थे, उस दौरान भी उन्होंने ये बात कही थी। और अब भाजपा के नेता sushil modi ने भी कहा है कि भाजपा Bihar में भी कॉमन सिविल कोड लागू करने वाली है। लेकिन इसको लेकर के अब JDU ने दो टूक कह दिया है कि ऐसा Bihar में नहीं होगा। जब तक nitish kumar मुख्यमंत्री हैं तब तक Bihar में कॉमन सिविल कोड लागू होने का कोई सवाल ही नहीं पैदा होता है। ये बड़ा बयान JDU के संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष upendra kushwaha ने दिया है। बता दें कि भोजपुर के जगदीशपुर में वीर कुंवर सिंह विजयोत्सव समारोह के दौरान पूर्व उप मुख्यमंत्री और BJP के राज्यसभा सांसद sushil modi ने कहा था कि गृह मंत्री अमित शाह ने कह दिया है कि BJP शासित राज्यों में समान नागरिक संहिता यानी कि कॉमन सिविल कोड को लागू किया जाएगा। sushil modi के इस बयान के बाद upendra kushwaha ने ये कड़ा बयान दिया है। कुशवाहा ने Bihar में कॉमन सिविल कोड की जरूरत पर सवाल उठाते हुए कहा कि देश संविधान से चल रहा है और आगे भी उसी से चलेगा। जब Bihar में समान नागरिक संहिता की जरूरत ही नहीं है तो इसका सवाल कहाँ से उठता है। Bihar में nitish kumar की सरकार के रहते ये लागू नहीं होगा। nda की सरकार में इस बड़े मुद्दे पर JDU अकेले कैसे फैसला कर सकता है? इस सवाल पर upendra kushwaha ने दो टूक कह दिया कि उनकी पार्टी अपने नीतियों से समझौता नहीं कर सकती है, चाहे जो भी हो। समान नागरिक संहिता का सवाल नहीं उठता है। जब तक Bihar में मुख्यमंत्री nitish kumar हैं तब तक यहां पर कॉमन सिविल कोड लागू नहीं हो सकता है। बता दें कि Bihar में BJP और JDU कई मामलों में एक दूसरे के आमने-सामने आते रहे हैं। BJP Bihar में कानून व्यवस्था के मुद्दे पर अपनी ही सरकार को घेरती रही है। ताज़ा मामला समान नागरिक संहिता का है। BJP नेता और मंत्री जनक राम पूरे Bihar सहित देश में समान नागरिक संहिता लागू करने के पक्ष में हैं। इस मुद्दे पर JDU के विरोध पर वो कहते हैं कि उन्हें उम्मीद है कि सहयोगी भी इसके लिए मान जाएंगे। आपको बता दें कि लगातार ऐसे अलग-अलग मुद्दे सामने आते रहे हैं जिस पर भाजपा और JDU में मतभेद निकल करके सामने आया है, फिर चाहे वो जातिगत जनगणना की बात करें या फिर विशेष राज्य के दर्जे की बात करें। और अब कॉमन सिविल कोड को लेकर के भाजपा और JDU में साफ तौर पर मतभेद देखने को मिल रहा है, जहां एक तरफ भाजपा जो है वो Bihar में कॉमन सिविल कोड लागू करने की बात कर रही है, वहीं JDU ने दो टूक कह दिया है कि जब तक Bihar में nitish kumar मुख्यमंत्री हैं तब तक यहां पर कॉमन सिविल कोड लागू करने का सवाल ही नहीं पैदा होता है, क्योंकि Bihar में अभी इस कानून की ज़रूरत ही नहीं है और इसे यहाँ पर लागू नहीं किया जाएगा। आपको क्या लगता है? आप अपनी राय हमें कमेंट के जरिए दे सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। इसी तरीके की तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहिए The India Top के साथ। धन्यवाद।